Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम लोग ये टॉपिक करेंगे 4.1 का टीका या Vaccine की अवधारणा, यानी concept of vaccine. Concept of concept of vaccine, जिस तरह से हमने पढ़ा कि एंटीबॉडी और एंटीजन क्या होता है, तो जब ये जब हम लोग जान जाएंगे कि एंटीबॉडी और एंटीजन क्या होता है, तो हमें ये कॉन्सेप्ट ऑफ, ऑफ Vaccine समझने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, कोई परेशानी नहीं होगी। ठीक है, तो जिस तरह की हम लोग अभी एक पैराडेमिक से अभी गुजरे हैं, जिसका नाम अभी वैक्सीनेशन चल रहा है, अबाउट मोस्टली 90% तक तो वैक्सीनेट हो चुके हैं। तो ये Vaccine क्यों दिया जाता है, वैक्सीनेशन का कारण क्या है देने का, इसके इस टॉपिक के ज़रिए हम लोग अभी अच्छे से समझ जाएंगे कि हमें Vaccine क्यों लगाया जाता है। Vaccine का अर्थ होता है क्या कि हमारे शरीर के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना। ठीक है, हमारे शरीर में कोई पैथोजन जा रहा है, यानी कि कोई एंटीजन के रूप में हमारे शरीर में प्रवेश कर रहा है, ठीक है, तो उससे हमारा शरीर क्या करता है कि एंटीबॉडी तुरंत से क्रिएट करता है, वो किसी भी तरह का पैथोजन हो, ठीक है, वो बॉडी को तुरंत से अपना एक एंटीबॉडी तैयार करना शुरू कर देता है। लेकिन सभी के लिए एंटीबॉडी एक ही समान रहती है, लेकिन जब हम इस तरह से वैक्सीनेशन लगाते हैं तो एक खास पैथोजन को भेजा जाता है और उसको क्या करता है, उसको हमारा ये बॉडी उस, उस पैथोजन के जरिए एक अपना एक अलग एंटीबॉडी तैयार करता है। आप लोग समझ रहे हैं ना कि जिस तरह के माना कि मैंने कोरोना के Vaccine को डाला, कोरोना वैक्सीनेशन के जरिए डाला, तो वो कोरोना का एंटीजन गया हमारे शरीर में, उसको हमारा शरीर रिकॉग्नाइज किया और वो मेमोरी सेल में वो चला गया। उस चीज़ को उसने अब जब भी बाहर से फिर से कोई कोरोना वायरस, अब उसके पहले वो क्या करता है कि एंटीजन जैसे ही प्रवेश करता है उसने वो पूरा शरीर अपना एक इम्यून हो जाता है, एक आ, उसके अंदर प्रतिरोधक क्षमता आ जाती है और वो एंटीबॉडी तैयार कर लेता है उस एंटीजन के विरुद्ध। यानी कि जब Vaccine लगा तब एंटीबॉडी बनाया हमारा शरीर, इम्यून हो गया। और फिर से यदि मान लीजिए कि बाहर से फिर से कोरोना वायरस जा रहा है, तो उससे हमारा जो शरीर जो पहले से ही इम्यून हो चुका है, एंटीबॉडी तैयार कर चुका है कोरोना के वायरस से अटैक करने के लिए, यानी उसके रोकथाम के लिए एंटीबॉडी तैयार कर चुका है, तो वो मेमोरी सेल जो होते हैं वो तैयार रहते हैं और वो एंटीबॉडी फाइट करना शुरू कर देते हैं। अब वैक्सीनेशन समझ में आया कि Vaccine क्यों दिया जाता है। Vaccine वह प्रक्रिया है जिसमें जीवित या मृत या सूक्ष्म जीव के परिवर्तित लक्षण को सुई लगाकर या फिर मुंह के द्वारा स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में प्रवेश कराया जाता है। ध्यान दीजिएगा, जीवित या मृत विशिष्ट सूक्ष्म जीव के परिवर्तित लक्षण को, ठीक है, परिवर्तित लक्षण को सुई के द्वारा या फिर मुंह के द्वारा भी स्वस्थ स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में प्रवेश कराया जाता है, ठीक है। तो ये क्या दिया जा रहा है, जीवित या मृत सूक्ष्म जीव को दिया जा रहा है, एक एंटीजन को दिया जा रहा है, बाहर से पैथोजन को दिया जा रहा है, लेकिन ये पैथोजन क्या करते हैं, ये हमारे शरीर में डिजीज क्रिएट नहीं करते हैं, ठीक है। ये हमारे शरीर में जाकर गुड बन जाते हैं। और गुड बनते क्या है, मतलब उसके, उससे लड़ने के लिए हमारा शरीर क्या करता है कि वो तो जानता है कि बाहर से फॉरेन ये पैथोजन आ रहे हैं, मीन्स बाहर से कोई ऐसा एक एंटीजन जा रहा है तो उसको खिलाफ क्या करता है कि वो एंटीबॉडी तैयार कर लेता है, ठीक है। तो उसके शरीर में प्रवेश कराया जाता है जिससे उस सूक्ष्म जीव का दुष्प्रभाव दुष्प्रभाव नष्ट हो जाता है एवं शरीर को, शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता की वृद्धि होती है, यानी एंटीबॉडी बनता है, उसे हम लोग टीकाकरण या वैक्सीनेशन कहा जाता है, ठीक है। टीकाकरण द्वारा स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में विशेष प्रकार की, विशेष प्रकार की और विशेष रोग के प्रति प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा देना ही रोग प्रतिरक्षण कहलाता है, यानी इम्यून सिस्टम का इम्यूनिटी कहलाता है। टीकाकरण को वैज्ञानिक तौर पर प्रोफेलेक्सिस, प्रोफाइलेक्सिस भी कहा जाता है, ठीक है। जब टीकाकरण की खोज सब सर्वप्रथम किसने की, ये भी याद रखना और सोचने की बात है कि इस घटना के, इस खोज के पीछे, इस वैक्सीनेशन के पीछे कितने सारे साइंटिस्ट का अपना एक रिसर्च है। तो 1896 में डॉक्टर जो एडवर्ड जेनर थे, उन्होंने सर्वप्रथम चेचक विषाणु यानी स्मॉल पॉक्स वायरस के अस्तित्व की खोज की थी। और नाइन, एटीन नाइन्टी एट में गाय के चेचक के विषाणु यानी काउ पॉक्स वायरस से उन्होंने सबसे पहला चेचक के प्रति क्या किया था कि असंक्रमणता यानी कि ये वैक्सीनेशन बनाया था, जिसको वका, वका लैटिन भाषा में जिसको वका कहा गया, जिसका अर्थ होता है काउ लैटिन में, और उसको वैक्सीन का नाम दिया था, ठीक है। इतनी शुद्ध हिंदी है ना कि प्रॉब्लम होता है हम सबको, मैं जानती हूँ। चलिए कोई बात नहीं, हम लोग इससे भी थोड़ा देखेंगे, अच्छी बात है, हिंदी अच्छे से सीखेंगे। बाद में लुइस पास्चर ने इस तकनीकी के प्रयोग से एंथ्रेक्स या रेबीज का टीका तैयार किया था। देखिए यहाँ पर एक बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि काऊ से यानी गाय के चेचक विषाणु से उन्होंने क्या बनाया, मनुष्य के लिए स्मॉल पॉक्स का वैक्सीन बनाया, ठीक है। जैसे बताया जा रहा है ना कि जीवित या मृत या विशेष जीव को परिवर्तित कर फिर उसको सुई के जरिए इंजेक्ट किया जाता है बॉडी में। तो यहाँ पर उसके इसी तकनीक का प्रयोग करके बाद में लुइस पास्चर ने एंथ्रेक्स यानी रैबिज का भी टीका तैयार किया, लेकिन डॉक्टर जेनर के सम्मान में इसका नाम रखा गया, क्योंकि उन्होंने सबसे पहले वैक्सीनेशन काउ पॉक्स वायरस से बनाया था, तो इसीलिए उनके नाम पर ही इसका नाम रखा गया वैक्सीनेशन, ठीक है। पास्चर ने टीका वैक्सीन शब्द का आविष्कार किया, पास्चर ने टीका या वैक्सीन शब्द का भी आविष्कार किया। और भारत में अभी तो बहुत बड़े पैमाने तौर पर टीकाकरण चलाया जा रहा है। ये बच्चों के जन्म से लेकर, यानी गर्भवती माँ से लेकर बच्चों के जन्म के बाद से बहुत दिनों तक, about two months two years तक तो काफ़ी Vaccine लग जाते हैं। और अभी फिर से जब नए नए Vaccine आते जा रहे हैं, लगते जा रहे हैं। <clears throat> तो यहाँ पर आपका वैक्सीनेशन का लिस्ट दिया गया है कि कौन कौन सा दो से छः सप्ताह में कब कौन सा लगता है, तीन से बारह <clears throat> month में क्या लगता है, छः से चौबीस मंथ में क्या लगता है, पा, पाँच से छः ईयर्स में क्या लगता है। अब जो पाँच से छः ईयर्स में लगता था वो पहले ही अब लग जा रहा है, क्योंकि मेरा भी छोटा बेबी है और मुझे अभी Vaccine के बारे में ज़्यादा ये सब समझ में आने लगा है। और गर्भवती महिला को सबसे पहले लगता है, उसके बाद वो जब बेबी होता है तो उसके बाद बच्चों को दूसरे सप्ताह से ही काफ़ी ज़्यादा वैक्सीनेशन लगने लगता है। इस द, इस तरह से हमारा जो Vaccine है मुख्यतः यहाँ पर हमारे बुक में चार प्रकार के दिया गया है। Vaccine चार प्रकार के होते हैं, देखते हैं हम लोग क्या-क्या होता है। तो यहाँ Vaccine चार प्रकार के होते हैं। सबसे पहले मृत रोगाणु यानी kill germs, living weakened germs, पूर्णतः विषैला जीवित रोगाणु यानी लिविंग फुली पॉइजनस जर्म्स और टॉक्सॉइड। ठीक है, यहाँ पर चार प्रकार के दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि किल जर्म्स क्या होता है। ठीक है, ये ऐसे वायरस होते हैं, सॉरी आप मान लीजिए कि कोई एक ऐसा पैथोजेनिक है जो कि इनका ये मृत फॉर्म में रहते हैं, मतलब ये मरे हुए होते हैं, ठीक है, और उनको वैक्सीनेशन के ज़रिए यानी कि इंजेक्शन के ज़रिए वो हमारे शरीर में इंजेक्ट कराया जाता है। तो उस चीज़ से क्या करता है कि हमारा जो शरीर वो समझता है क्या कि बाहर से कोई एक पैथोजन आए आ रहा है या आ गया है, तो उससे पहले वो उस पैथोजन को आइडेंटिफाई करके अपने मेमोरी सेल के ज़रिए उसने अपना एक एंटीबॉडी तैयार कर लेता है। ठीक है, चूँकि ये काफ़ी ज़्यादा वीक होते हैं, ये सॉरी ये किल्ड होते हैं, मरे हुए होते हैं, तो इसीलिए इसके Vaccine की डोज थोड़ी थोड़े थोड़े दिन पर एक या दो या तीन या चार डोज भी दिया जाता है। ठीक है, तो इसमें क्या है, टाइफाइड रोग के लिए टैब का टीका है, पोलियोमाइलिटिस रोग के लिए सॉल्क्स Vaccine है, कुत्ते के काटने के लिए रैबीज डॉग बाइट Vaccine है। ठीक है, उसके बाद आता है हमारा लिविंग वीकेंड जर्म्स। इसमें क्या किया जाता है कि ये जीवित होते हैं, ये जो Vaccine जो लगाया जाता है ये जीवित होते हैं, मीन्स यहाँ पर जीवित पैथोजन को, एंटीजन को हमारे शरीर में प्रवेश कराया जाता है। ठीक है, ये जीवित होते हैं मीन्स वीकेंड होते हैं, काफ़ी कमज़ोर होते हैं, ये जीवित भी होते हैं, लिविंग होते हैं और कमज़ोर होते हैं। तो इनको क्या किया जाता है कि Vaccine के ज़रिए हमारे शरीर में प्रवेश कराया जाता है इंजेक्शन के ज़रिए। ठीक है, और उसके बाद क्या किया जाता है आ, कि इनको जब हमारा शरीर ये जाता है तो ये क्या करते हैं, ये हमारा शरीर उससे, ये चूँकि जीवित होते हैं तो हमारा शरीर स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी तैयार करता है, यानी स्ट्रॉन्ग एंटीबॉडी तैयारी करता है, क्योंकि ये पहले से चूँकि काफ़ी लिविंग होते हैं तो उनको शरीर को हमारे क्या लगता है कि भाई ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आ रहा है, तो वो स्ट्रॉन्ग इम्यून सिस्टम तैयार करता है, ठीक है। लेकिन इनका एक प्रॉब्लम ये भी है कि मान लीजिए कि आप सबका शरीर का तो इम्यून सिस्टम एक जैसा नहीं होता, तो यदि ये वीकेंड होते हैं, कमज़ोर होते हैं, मान लीजिए कभी-कभी ये किसी की बॉडी में जाकर अपना ज़्यादा, बहुत ज़्यादा संख्या यदि वृद्धि कर लेते हैं तो ये अटैक हो जाता है, यानी उल्टा हो जाता है, रिवर्स हो जाता है। और यदि किसी का इम्यून सिस्टम सही हो तो क्या करता है कि ये उसके विरुद्ध एंटीबॉडी तैयार कर लेता है, ठीक है। तो सबके शरीर में एंटी ये जो Vaccine होता है, इनका सबके शरीर पर मुख्यतः ये सही ही होते हैं, लेकिन सबके शरीर पर अलग-अलग प्रभाव भी देखे जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या-क्या आ सकते हैं, इसमें मीजल्स आ सकता है, ट्यूबरकुलोसिस आ सकता है और बीसीजी, बीसीजी का भी आ सकता है, ठीक है। और बीसीजी का यहाँ पूरा नाम लिखा गया है कि बीसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है, और इसको दो, जिसको दो फ्रांसीसी वैज्ञानिकों ने विकसित किया था, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं पूर्णतः विषैला जीवाणु जीवित रोगाणु, वो देखते हैं। पूर्णतः विषैला जीवित रोगाणु, ये हम लोग इसको भी देख लेते हैं कि ये इसमें क्या होता है कि इसमें चेचक का टीका या काउपॉक्स वायरस, इसमें क्या किया जाता है कि आ, खरोच कर बच्चों, बच्चों के या पूरे, पहले तो खरोच कर इसका लगाया जाता था Vaccine, काफ़ी बड़े-बड़े धब्बे हो जाते थे तो ये, या फोफला धब्बा भी हो जाता था, लेकिन अभी क्या हो रहा है कि इस तरह का इसका Vaccine अब नहीं लगाया जा रहा है, ठीक है, क्योंकि इससे हमारा जो विश्व है इस रोग से मुक्त हो चुका है। लिविंग फुली पॉइजनस जर्म्स जब दिया जाता था तब की बात है, अभी इस तरह के वायरस को नहीं दिया जाता है, इस तरह का सॉरी इस तरह के जर्म्स को नहीं दिया जाता है, इस तरह का वैक्सीनेशन नहीं चलाया जाता है। नेक्स्ट आता है टॉक्सॉइड। यह क्या होता है कि यह जीवाणुओं द्वारा स्रावित निष्क्रिय विष, निष्क्रिय विष है, जैसे टाइफाइड और टिटनेस का टीका हो। इस विष को हानि रहित बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है, तनु फॉर्मेलिन मिलाया जाता है, फिर इसमें एंटीबॉडी उत्पन्न करने की क्षमता बनी रहती है। एड्स के टीके को विकसित करने का इस तरह का प्रयास किया जा रहा है और I hope so कि एड्स का भी टीका जल्दी ही निकल जाएगा। इसमें इस टॉक्सॉइड में ये जीवाणुओं के द्वारा स्रावित निष्क्रिय विष टॉक्सिन होता है, ठीक है, जिसको टॉक्सिन कहा जाता है। इसमें निष्क्रिय विष होता है और इसी से ही फॉर्मेलिन मिलाकर इसमें एंटीबॉडी उत्पन्न करने की क्षमता, यानी हमारे शरीर में एंटीबॉडी उत्पन्न करने की क्षमता आ जाती है, ठीक है।
तो आपकी बुक में जितना भी वैक्सीनेशन का टाइप दिया गया है, आप आगे चलेंगे तो इम्यूनोलॉजी चैप्टर आएगा बायो में, और काफ़ी ज़्यादा इससे आपको और भी अच्छे से जानकारी मिलेगी। मुझे लग रहा है कि यहाँ पर थोड़ा ही दिया गया है, जस्ट आपको टच कराया गया है इसके बारे में, जस्ट इंट्रोडक्शन दिया गया है। आगे चल के आपको और भी अच्छे से इसके बारे में और अच्छे से जानकारी मिलेगी। तो मैं हम मैं बुक के हिसाब से ही पढ़ा रही हूँ, ठीक है। और इस तरह तो बहुत कुछ अभी जिस तरह से बुक के हिसाब से पढ़ाओ तो आपके उसी हिसाब से मुझे दिखाना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा। आप बाकी और भी बहुत कुछ भी हमारे अभी वातावरण में हो रहा है, इन्वायरमेंट में होते जा रहा है, तो बुक के हिसाब से ही पढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पर और भी दिया गया है कि किसी व्यक्ति को डिप्थीरिया रोग हुआ है तो इसमें क्या किया जाता है कि इस अवस्था में सबसे पहले तैयार किया गया एंटीबॉडी क्या सहायक सिद्ध होता है। इसमें क्या किया जाता है कि इस सीरम के ज़रिए घोड़े या खरगोश या किसी और भी जितने भी प्राणी होते हैं उनसे एंटीबॉडी युक्त सीरम निकाला जाता है। जैसे बताया गया ना कि इस सीरम के ज़रिए भी एंटीबॉडी उत्पन्न किया जाता है और फिर उस रोग के रोगाणु को कृत्रिम रूप से उत्पन्न कर कमज़ोर अवस्था में जो उपस्थित रहते हैं और उसके बाद वो हमारे शरीर में इम्यून डाला जाता है और उसके बाद से ये पैसिव इम्यूनाइजेशन जैसे पहले बता चुक बताया गया है सीरम के ज़रिए किस तरह से पैसिव इम्यूनाइजेशन कराया जाता है। तो हमारे बॉडी में जैसे ही इसको इंजेक्ट किया जाता है हमारे शरीर में उसके प्रति एक इम्यून सिस्टम एंटीबॉडी उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। हम लोग नेक्स्ट में मिलेंगे मनुष्य में रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीव या परजीवी, pathogens and parasites causing human disease. यहाँ छोटा छोटा टॉपिक जो है मैं कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को छोटे छोटे टॉपिक को भी एक शॉर्ट शॉर्ट वीडियो के तौर पे मैं बता बता सकूँ, पर साइंस को थोड़ा सा डिटेल्स में ले जाना सही होता है, ठीक है, इसलिए थोड़ा वीडियो लंबा चला जाता है। पर आपको कोई भी दिक्कत होती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ओके, I hope so कि आप लोगों को Vaccine Vaccine के को और अच्छे समझ में आ गया होगा, और नहीं कुछ समझ में आता तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं रिप्लाई करूँगी। Thank you, keep watching, bye bye.